अधिया गया जाएंट नेशना जानी नेशना जानी अधिया जाना सब्सक्राइब को तो बहुत वादी किनि ये पंजेने चहों मिंदुवाज जे लाएंटे वुद्वाजनी आउनर जीता है तो नेशाईं जदोवी कुर्फ अध्यापकों को समाच में गुरू का दर्चा दिया गया है और इनके बिना देश का विकास असंभव है और अध्यापकों की बड़ी सिम्मेदारी बनती है कि वह बच्चों को गुणवत्ता भरपूर सिक्षा प्रदान करे क्योंकि यह बच्चे ही आगे चलकर देश की बागदूर समालेंगे इन शब्दों के साथ श्री उम्पकास सोनी उपके मंत्री पंजाब ने आज राज़े भर के पंदरा सो से जादा आधिक स्कूल प्रोकों जो की एससेट और प्राइविट स्कूलों से संबंदित है कि राजस्थरी समारों को संबोधन करते हुए किया इस मौके पर श्री सोनी ने कहा कि पिछले साड़े चार सालों के दुराना हमारे सरकार ने शिक्षा के शेत्र में एहम उपलब्दी हासल की है और पंजाब पूरे देश में शिक्षा के शेत्र में पहलास्तान बन गया है श्री सोनी ने ध्यापकों को संबोधन करते हुए कहा कि सारा समाज सबसे ज़्यादा सथकार अध्यापकों का करता है इसलिए ध्यापकों का फर्स बनता है कि वह बच्चों की अच्छी शिक्षा अप्रदान करें उनने कहा कि जब उनके श्पास शिक्षा वबाग की जिम्मधारी आई तो सरकारी स्कूलों के परिणाम बहुत बुरे थे और उनके दिल की तमना थी कि सरकारी स्कूलों की शिक्षा के स्थर को उच्चे उठाय जाए जिसके लिए सबसे पहले सरकारी स्कूलों के बनियाद अध्यापकों की वज़े से हैं और अध्यापक ही देश का असली निरमाता है देखी अमरेचर से नरदर सेथी की इरपोग वगता है सो क्राइटी एजुकेश्न बच्चे नो ताह फिए मिल लख लिए के स्कूल थी मैंजमेंट इक स्कोल की और स्कूल थी तीक आपने जुमियारी सम्झन जिन्नी जुमियारी ना ले कामकारे ने तो साधे पन्जाब जो एजूकेशन ना एस वड़े पद्र है, तो मैं समझना है, साधे चाहे सरकारी स्कूल ने, चाहे प्राइबेट स्कूल ने, साधे पन्जाब जड़ा, इंडिया तो पहले नंबरते है, सो एदना मगर सारी देन जड़ी है, साधे टीचर्स को आँ दिय साधे स्कूलना तर दी मेंजमेंट दिया, साहे सरकारी स्कूल ने, साहे प्राइबेट स्कूल के देन ev Track वेको अजीस हार तरह दे डेंगू दे रेरिजमेंट किते ने, तुझी बेह रहे होना, केस जड़ेने, वो दिनों देन काट रहे ने, केस नो डाउट के केस होजे निसी, होन जड़े केस कटने चालू होगे ने, जल्दी जड़ा साब को ठीक होजेगा, वैसे सरकार वलो हार तरह देंगू हरे रेमेंट किते हैं